Hello और नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका the cinema cult में। तो आज जो मैं मूवी एक्सप्लेन करने वाला हूँ ये हमारे ही एक कल्ट के मेंबर ने मुझे कमेंट में सजेस्ट की थी, जिनका नाम है जॉन गार्नर। इस मूवी का नाम है dachra, जो कि दो हज़ार अठारह में रिलीज हुई थी। मूवी सच्ची घटनाओं पर आधारित है और मैं आपको ये बता दूं कि ये टूनिशिया की पहली हॉरर फिल्म है और हमारे चैनल पर ही इसका पहला एक्सप्लेनेशन हो रहा है, जिसके लिए thanks to John Garner. इस मूवी को डायरेक्ट किया है अब्दुल हमीद बोशनक ने। I am D B पे इसे मिले हैं six point nine out of ten stars और सड़े हुए टमाटर पे ये है hundred percent fresh with seventy eight percent audience score. तो अब बिना किसी देरी किए रोल the intro. Movie के स्टार्टिंग में हमें बताया जाता है कि ये मूवी सच्ची घटनाओं से इंस्पायर्ड है। तो मूवी की शुरुआत होती है एक विलेज को दिखाते हुए, जहां पर कुछ लोग एक बच्चे को पकड़ के उसका सर एक पत्थर पे रखते हैं। एक आदमी बड़ा चाकू लेकर वहां पर आता है और वो उस बच्चे की आंख देखकर कहता है कि इसके आंख में वो चाबी है। वो उस बड़े चाकू से उस बच्चे का गला काट देता है और वो पूरा पत्थर उस बच्चे के खून से भर जाता है। बाद में एक औरत वहां पर आकर पानी से उस पत्थर को साफ करती है और ये सीन देखकर लगता है कि वो लोग कोई सैटेनिक रिचुअल कर रहे थे। उसके बाद स्क्रीन ब्लैकआउट होकर एक कॉलेज की तरफ मुड़ती है, जहाँ पर हमें मूवी के मेन कैरेक्टर्स दिखाए जाते हैं। तो पहले है यास्मीन और उसके दोनों दोस्त बिलाल और वलीद। ये तीनों बहुत अच्छे दोस्त थे और यहाँ पर ये लोग जर्नलिज्म सीख रहे थे। क्लास में प्रोफेसर सारे स्टूडेंट्स को एक प्रोजेक्ट देते हैं जिसमें वो लोगों को इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट बनानी है, जो कि एकदम यूनिक होनी चाहिए। उसके बाद सीन सीधा एक कैंटीन की तरफ मुड़ती है जहां पर वलीद एक सैंडविच खा रहा था। उसी वक्त यास्मीन और बिलाल भी वहां पर आ जाते हैं। बिलाल वलीद का सैंडविच उठाकर एक बाइट लेता है और उसका सैंडविच खाते ही उसके मुंह से निकलता है कि छी कितना अजीब टेस्ट है। वो वलीद से पूछता है कि ये क्या है, पर वलीद उसका जवाब नहीं देता। वो तीनों अपना प्रोजेक्ट डिस्कस कर रहे थे, तभी वलीद कहता है कि उसने एक अजीब स्टोरी सुनी। वो कहता है कि कल उसके माँ की फ्रेंड घर आई थी और उनकी बेटी बया एक साइकेट्रिक हॉस्पिटल में नर्स है। उन्होंने कहा कि उसके हॉस्पिटल में एक पेशेंट है और जो नर्स उसको ट्रीट कर रहा था, पेशेंट ने उसी नर्स को बुरी तरह काटा और लगभग उसका नाक उसके मुंह से निकाल दिया। मैंने अपने माँ से इसके बारे में पूछा तो मेरी माँ ने कहा कि उन्होंने बहुत साल पहले इस पेशेंट के बारे में सुना था, उसके बारे में आर्टिकल्स भी थे। वो लोग उसे मोंजिया बुलाते थे। वो उन्हें बीस साल पहले एक हाईवे पे बिना कपड़ों के मिली थी और उसका गला किसी ने बहुत बुरी तरह काटा हुआ था। उसके पास कोई I D भी नहीं था। पुलिस वाले जल्दी से उसे हॉस्पिटल लेकर गए। वहाँ उसका इलाज हुआ और ठीक होने के बाद जब वो उठी तो वो एकदम अजीब बर्ताव करने लगी। उसने पूरे हॉस्पिटल में चिल्लाना शुरू कर दिया और अजीब आवाजों में बात करने लगी और इन बीस सालों में कोई भी उससे मिलने नहीं आया। वहाँ के लोग कहते हैं कि वो चुड़ैल है। यास्मीन पूछती है कि चुड़ैल क्यों? वलीद कहता है कि पूरी रात वो अजीब आवाजों में बात करती है और कभी कभी तो उसका रूम खाली होता है और वो कहाँ से भी अचानक से आ जाती है। वो कहता है कि ये हमारे प्रोजेक्ट के लिए अच्छा सब्जेक्ट होगा। तो यास्मीन और बिल इसके लिए मना करते हैं और यास्मीन कहती है कि वो लोग हमें असाइलम में फिल्म भी नहीं करने देंगे, पर वलीद कहता है वो सब मुझ पर छोड़ दो और एंड में वो लोग मान जाते हैं। सीन एक बाथरूम की तरफ मुड़ती है जहाँ पर यास्मीन नहा रही थी। नहाते वक्त उसके बाथरूम में एक औरत आती है जिसने पूरे काले कपड़े पहन रखे थे बुरखे की तरह और उसका चेहरा भी ढका हुआ था। वो औरत यास्मीन के बाथटब का कर्टन हटाती है और डर के मारे यास्मीन की आंख खुलती है और उसकी चीख सुनकर उसके ग्रैंडपा भी वहां पर आ जाते हैं। वो यास्मीन से पूछते हैं कि उसने सपने में क्या देखा, तो यास्मीन कहती है the woman in black फिर से उसके सपने में आई थी और हमें पता चलता है कि ये सपने यास्मीन बचपन से देख रही थी। ये सुन के ग्रैंडपा उधर मुंह करके बैठ जाते हैं और यास्मीन उनसे माफी मांगती है कि उसके कारण उन्हें भी बहुत परेशानी होती है, पर ग्रैंडपा कोई जवाब नहीं देते। वो उनके कंधे पर हाथ रखती है तो ग्रैंडपा उसका हाथ पकड़ लेते हैं और वो पोजेस्ड हो चुके थे। ग्रैंडपा उसका हाथ खाने लगते हैं तो यास्मीन की आंख उसी वक्त खुल जाती है। यास्मीन सपने के अंदर एक और सपना देख रही थी। उसी वक्त यास्मीन को वलीद का फोन आता है कि उन्हें असाइलम के डॉक्टर से बात करने जानी है और वो लोग वहाँ के लिए निकल जाते हैं। वहाँ वो तीनों पहले डॉक्टर का इंटरव्यू लेते हैं। उसके बाद यास्मीन डॉक्टर से कहती कि वो यहाँ उनके पेशेंट मोंजिया के बारे में जानने के लिए आए, पर डॉक्टर उनसे कहते हैं कि उनके यहाँ पर मोंजिया नाम की कोई भी पेशेंट नहीं है। यास्मीन उन्हें मोंजिया के साथ हुई सारी बातें याद दिलाने की कोशिश करती है और कहती है कि कैसे आपके लोग उन्हें यहाँ पर चुड़ैल कहते हैं, पर डॉक्टर उनसे कहते हैं कि हमारे यहाँ पर सिर्फ चालीस पेशेंट है और उनमें से मोंजिया नाम का एक भी नहीं। और थोड़ी बहस के बाद डॉक्टर उन्हें वहाँ से निकाल देते हैं। यास्मीन वलीद से पूछती है कि अब क्या, तो वलीद अपनी नर्स फ्रेंड से बात करता है और कहता है कि हमें कुछ भी करके मोंजिया को फिल्म करना है। तो उसकी नर्स फ्रेंड कहती है कि तुम्हें सिक्योरिटी गार्ड्स को पैसे खिलाने पड़ेंगे और जब रात को डॉक्टर नहीं होते तुम्हें उस वक्त आना पड़ेगा। वो लोग रात को असाइलम में जाते हैं और वलीद की नर्स फ्रेंड उन्हें उस वार्ड में लेकर जाती है जहाँ पर सबसे खतरनाक पेशेंट्स को रखा जाता है। जैसे ही वो लोग मोंजिया के रूम के बाहर पहुंचते हैं तो वलीद कहता है कि मैं अंदर नहीं जाऊंगा, तुम और बिलाल जाओ। वो लोग रूम के अंदर जाते हैं और मोंजिया सामने बैठी थी। मोंजिया को बुरी तरह चेन से बांध के रखा था। यास्मीन मोंजिया के पास ही जा रही थी तभी वालिद की नर्स फ्रेंड कहती है कि उसके ज़्यादा पास मत जाओ, दूर से ही बात करो। यास्मीन मोंजिया को बताती कि वो लोग उसे वहाँ पर फिल्म करने के लिए आए, पर बाहर से नर्स कहती है कि कोई फ़ायदा नहीं, वो बात नहीं करने वाली। यास्मीन मोंजिया से पूछती कि जब वो लोग आपको यहाँ पर लाए थे उसके पहले आपके साथ क्या हुआ था, पर मोंजिया उसे कोई जवाब नहीं देती और उसे अजीब तरीके से घूरती है। यास्मीन एक मैप निकालती है और मोंजिया को दिखाती है। वो मोंजिया को कहती है कि ये उस जगह का मैप है जहाँ पर आप उन्हें मिली थी, क्या आपको एग्जैक्ट लोकेशन पता है वहाँ की? मोंजिया मैप देख ही रही थी तभी उसकी नज़र यास्मीन के हाथ पर जाती है और वो अचानक से यास्मीन का हाथ पकड़ लेती है। यास्मीन बुरी तरह डर जाती है पर मोंजिया उसका हाथ पकड़ कर कहती है कि ये तो तुम हो। तभी वलीद वहाँ पर आता है और वो मोंजिया को लात मार के गिरा देता है और वो लोग वहां से निकल जाते हैं। घर पर ग्रैंडपा यास्मीन के हाथ पर हुए जख्म पर दवाई लगा रहे थे। ग्रैंडपा यास्मीन से पूछते हैं कि ये जख्म कैसे हुए, तो यास्मीन उनसे झूठ कहती है कि वलीद के बिल्ली ने उसके हाथ पर नोचा है। बिलाल और वलीद भी यास्मीन की हाँ में हाँ मिलाते हैं और घर जाते वक्त वलीद यास्मीन को उसका मैप देकर जाता है। बिलाल और वलीद के जाने के बाद ग्रैंडपा यास्मीन से कहते हैं कि मैं बूढ़ा जरूर हूँ पर पागल नहीं हूँ। वो यास्मीन से सच बोलने के लिए कहते हैं और कहते हैं कि तुम्हारे माँ ने मुझे जिम्मेदारी दी थी तुम्हें संभालने की। पर यास्मीन ग्रैंडपा से झूठ कहती है। तो ग्रैंडपा यास्मीन से कहते हैं कि तुम्हें एक बार फिर से शेख से मिलना चाहिए। मैं आपको शेख के बारे में बता दूं कि जैसे हमारे यहाँ पर बड़े बाबा या चर्च के फादर रहते हैं वैसे ही उनके यहाँ पर उन्हें शेख कहा गया है। यास्मीन इसके लिए मना करती है पर ग्रैंडपा उसके ऊपर जोर डालते हैं। तो यास्मीन कहती है मैं उनसे मिलूंगी पर यह आखिरी बार होगा। अपने रूम में जाकर यास्मीन बिलाल को फोन लगाती है और कहती है कि हम लोग कल उस जगह शूट करने के लिए जाएंगे। यास्मीन फोन काटती है और मैप की तरफ देखती है और हमें दिखाया जाता है कि मैप में वो लोकेशन एग्जैक्ट जगह पर टिक रहती है जहां पर यास्मीन को जाना था। सीन अगले दिन पर मुड़ती है जहां पर यास्मीन अपने ग्रैंडपा के साथ शेख के यहाँ पर आई होती है। शेख यास्मीन से पूछते हैं कि क्या हुआ, तभी यास्मीन चिढ़कर कहती है कि मैं एकदम ठीक हूँ। ग्रैंडपा शेख से कहते हैं कि ये झूठ बोल रही है और मैं रोज इसे देखता हूँ, ये रात को बरोबर सो नहीं पाती और the woman in black अब भी इसके सपने में आ रही है। शेख उसके सपने के बारे में और पूछते हैं पर यास्मीन वहाँ से कॉलेज का बहाना करके चली जाती है। उसके जाते ही शेख ग्रैंडपा से पूछते हैं कि तुमने उसे अभी तक कुछ बताया तो नहीं। ग्रैंडपा कहते हैं नहीं, मैंने उसके माँ से वादा किया था। सीन एक रास्ते की तरफ मुड़ती है और ये तीनों उस जगह को ढूंढने जा रहे थे।
रास्ते में बिलाल की तबीयत खराब हो जाती है और वो यास्मीन को गाड़ी रुकाने के लिए कहता है। वो साइड में उल्टी कर रहा था, तभी एक आदमी वैन से निकलकर उनके पास आता है। वो आदमी उनसे पूछता है कि क्या उन्हें किसी चीज़ की ज़रूरत है, तो वलीद कहता है कि नहीं, बस हमारे दोस्त की तबीयत खराब हो गई थी इसलिए हम यहाँ पर रुके। वो आदमी उनसे पूछता है कि वो लोग कहाँ पर जा रहे हैं, तो वलीद उनसे कहता है बस हम यहाँ पर ही पास में जा रहे हैं, और वो आदमी वहाँ से चला जाता है। बाद में वो लोग मैप पर मार्क की गई जगह पर पहुंच जाते हैं, पर उन्हें रास्ता समझ नहीं आता, इसलिए बिलाल और यास्मीन एक आदमी से पूछने के लिए जाते हैं, पर वो आदमी बहरा था। तभी वलीद उन्हें आवाज़ लगाता है। यास्मीन और बिलाल जब पास आते हैं तो वलीद कहता है रास्ता यहाँ से। वो लोग आगे बढ़ते हैं और ये रास्ता घने जंगलों में से होकर गुजरता था। बहुत दूर तक चलने के बाद वो तीनों थक जाते हैं, पर उन्हें पेड़ और पत्तों के अलावा कुछ नहीं मिलता। वो तीनों आगे चल ही रहे थे, तभी बिलाल रास्ते में रुक जाता है। वो यास्मीन और वलीद को आवाज़ लगाता है। वो कैमरा में रिकॉर्ड कर रहा था और जब वो दोनों पास आकर देखते हैं तो उनसे थोड़ी दूर एक लड़की खड़ी थी जो उस तरफ मुंह करके कुछ खा रही थी। यास्मीन उस लड़की के करीब जाने की कोशिश करती है, पर पत्तों की आवाज़ से वो लड़की अलर्ट हो जाती है और जब वो पीछे मुड़कर देखती है तो उसके चेहरे पे खून लगा हुआ था और हमें दिखाया जाता है कि वो एक जिंदा कौवा खा रही थी। उन तीनों को देखकर वो लड़की अपना झूठा कौवा वहीं पर फेंक देती है और उन्हें अजीब सी स्माइल देकर भागने लगती है। वो तीनों उस लड़की का पीछा करते हैं और भागते भागते उसके पीछे वो लोग एक गांव में आ जाते हैं। इस गांव को देखकर यास्मीन को बहुत ही अजीब लगता है क्योंकि वो पूरा गांव शांत था और वो जहां जहां नजर घुमा रही थी हर घर के रस्सी पर मीट और मांस लटक रहा था। गांव की सारी औरतें अब इन तीनों को ही घूर रही थी। उसी वक्त वो आदमी जो इन्हें रास्ते पर मिला था इनके सामने आ जाता है और इन्हें welcome करने लगता है। वो कहता है ये मेरा गाँव है, अगर मुझे पता होता आप यहाँ पर आना चाहते हो तो मैं खुद आपको यहाँ पर लेकर आता। वो आदमी अपना नाम साबेर बताता है और उन्हें चाय ऑफर करता है। जब साबेर सबको चाय दे रहा था तब वो उनसे पूछता है कि आप लोग यहाँ पर कैसे। यास्मीन बताती कि हमने एक अफवाह सुनी थी कि पुलिस को जंगल के पास ही के रास्ते से एक औरत मिली थी जिसका गला बुरी तरह काटा हुआ था। पर सबेर कहता है कि ये बहुत ही पुरानी कहानी है और उसे इस बारे में कुछ भी नहीं पता और इस गाँव की औरतें किसी से भी बात नहीं करती। यास्मीन रस्सियों पर लटके मीट की तरफ देखकर कहती है कि लगता है आपको मीट बहुत ज़्यादा पसंद है। तो सबेर कहता है कि मीट हमारी जान है। चाय होने के बाद यास्मीन कहती है कि अब हमें यहाँ से निकलना चाहिए, पर सबेर उन्हें डिनर के लिए रुकने को कहता है। यास्मीन और बिलाल बहुत मना करते हैं, पर सबेर के बहुत जोर डालने के बाद वो लोग डिनर के लिए रुक जाते हैं। वहाँ घर पर ग्रैंडपा यास्मीन को ढूंढते हुए उसके रूम में जाते हैं तो उन्हें वहाँ पर मोंजिया से रिलेटेड सारे आर्टिकल्स मिलते हैं। उन आर्टिकल्स को देखकर ग्रैंडपा तुरंत ही यास्मीन को फोन लगाते पर उसका फोन नहीं लगता। यहाँ यास्मीन भी नेटवर्क ढूंढ रही थी पर इस गाँव में नेटवर्क ही नहीं था। उसके बाद रात का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर टेबल पर सब लोग खाना खाने के लिए बैठे थे। साइड पर गाँव की सारी औरतें बैठी हुई थी और दूसरे साइड पर ये तीनों। इन तीनों का खाना नहीं आया था पर गांव की औरतों ने खाना शुरू कर दिया था और यास्मीन को उन्हें देखकर बहुत ही अजीब लगता है क्योंकि वो ऐसे खा रही थी जैसे उन्हें जन्मों से खाना नहीं मिला हो। उसी वक्त एक औरत इन तीनों का खाना लेकर आती है और सबेर उन्हें प्लेट में परोस के देता है। वलीद उसी वक्त खाना शुरू कर देता है पर यास्मीन और बिलाल नहीं खा रहे थे। वो बिलाल से कहता है कि ये मीट बहुत ही टेस्टी है। सबेर के फोर्स करने पर यास्मीन कैसे तभी जबरदस्ती थोड़ा खा रही थी पर बिलाल तो सिर्फ खाने की एक्टिंग कर रहा था। और उसी वक्त यास्मीन की नजर उस छोटी लड़की पर जाती है जिसके कारण वो इस गाँव में आए। वो एक औरत के पीछे जाकर खड़ी हो जाती है और वो औरत अपने प्लेट में से उसे दो मीट बॉल्स देती है।
वो बच्ची मीट बॉल लेकर एक कोने में भाग जाती है और वहाँ पर उन औरतों की तरह खाने लगती है। यास्मीन सबेर से पूछती कि क्या वो तुम्हारी बेटी है, पर सबेर कहता है वो मेरी भतीजी है। तो यास्मीन उससे कहती है कि हमने उसको जंगल में देखा था। तो सबेर उससे पूछता है कि क्या उसने आपको परेशान तो नहीं किया। सबेर कहता है वो बहुत ही स्पेशल चाइल्ड है, पर वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचाती। अब खाना होने के बाद वो लोग वहां से निकल ही रहे थे, तब सबेर उनसे कहता है कि अब इतनी रात को आप लोग कहाँ पर जाओगे, यहीं पर रुक जाओ। यास्मीन वलीद से कहती है कि हम लोगों ने जैसा तय किया था हम वैसा ही करेंगे, अब तुम गाड़ी चलाने वाले हो। अब यहाँ पर यास्मीन वलीद को गाड़ी चलाने के लिए इसलिए कह रही थी क्योंकि बिलाल को गाड़ी चलाने नहीं आती थी और यास्मीन का नाइट विजन बहुत ही खराब था। उसी वक्त वलीद कहता है कि उसके आंखों का लेजर ऑपरेशन होने के कारण उसकी आंखें बहुत ही वीक है और वो अपना चश्मा भी घर भुलाया है और वो उनके बिना कार नहीं चला सकता। और सबेर यहाँ पर फिर से उनके ऊपर जोर डालने लगता है कि वो लोग उसके गेस्ट रूम में रुक जाए। वलीद यास्मीन से कहता है कि तुम लोग रुक क्यों नहीं जाते, हम लोग सुबह होते ही यहाँ से निकल जाएंगे, अब तुम्हारी रात की नजर भी ठीक नहीं है और मेरे पास भी चश्मा नहीं है, हम लोगों का एक्सीडेंट भी हो सकता है। पर यास्मीन बहुत चिल्लाती है कि उसके ग्रैंडपा टेंशन ले रहे होंगे और यहाँ पर नेटवर्क भी नहीं है और एंड में कोई रास्ता न दिखने पर यास्मीन को मजबूरन वहीं पर रुकना पड़ता है। आधी रात को बाथरूम जाने के लिए यास्मीन की आंख खुलती है और जब वो हाथ धोकर बाहर आने ही वाली थी उसी वक्त उसे उस बच्ची के हंसने की आवाज सुनाई देती है। यास्मीन बाथरूम से बाहर आती है तो उसे उस घर के फ्रंट डोर के नीचे से आती हुई लाइट से उस लड़की की भागती हुई परछाई दिखती है। जैसे ही यास्मीन खिड़की से बाहर देखती है तो उसके होश उड़ जाते हैं। उनके घर के बाहर बहुत सारे लोग काले कपड़े पहनकर खड़े थे और वो छोटी बच्ची उनके चक्कर लगा रही थी। यास्मीन डर से बिलाल और वालिद को आवाज लगाती है, पर जब वो दोनों आकर देखते हैं तो बाहर कोई भी नहीं था। अगली सुबह सबेर उनसे पूछने के लिए आता है कि उनकी रात कैसी थी। तब बिलाल उसे कहता है कि उसे उसका चार्जर चाहिए जो कार में था, पर सबेर कोई जवाब नहीं देता। वो उनसे कहता है कि वो लोग तैयार होकर बैठे जब तक वो उनकी कार देखकर आ रहा है। सब लोग तैयार होकर बैठे ही थे तभी वलीद को बिलाल का कैमरा मिलता है, तो वो बैठे बैठे ऐसे ही उसका कैमरा चेक कर रहा था। तो तभी उसे कल रात की फुटेज मिलती है जब वो लोग सो रहे थे, तो कोई उन्हें रिकॉर्ड कर रहा था। ये देखकर वलीद बिलाल को चिल्लाकर आवाज लगाता है और उससे कहता है कि जब हम लोग सो रहे थे हमें रिकॉर्ड करने की क्या जरूरत थी। पर फुटेज आगे बढ़ने पर वो देखता है कि बिलाल भी फुटेज के अंदर सोया हुआ था और जो उनकी फुटेज रिकॉर्ड कर रहा था उसने बिलाल के गले पर चाकू रखा था। वलीद फिर से उस फुटेज को देखने के लिए रिवाइंड का बटन ढूंढ रहा था, पर गलती से उससे वो वीडियो डिलीट हो जाती है। तभी वहां पर बिलाल आता है और उससे कहता है कि मेरे कैमरा को वापस से हाथ मत लगाना, और उससे कैमरा छीनकर वहां से चला जाता है। इसके बाद हमें ग्रैंडपा का सीन दिखाया जाता है जो कहीं जाने के लिए बस स्टेशन पर खड़े थे। उन्हें लोगों के बीच में the woman in black दिखती है। उसे देखकर वो कुरान के वर्सेस पढ़ने लगते हैं और the woman in black वहां से गायब हो जाती है। यहाँ गाँव में यास्मीन को वो औरत दिखती है जो कल रात को डिनर पे उसके साथ बैठी थी। यास्मीन उसे गुड मॉर्निंग कहती है और बात करने की कोशिश करती है, पर वो औरत कोई जवाब नहीं देती। वो औरत जा ही रही थी, पर यास्मीन उसे रुका कर पूछती है कि वो कितने महीने की प्रेग्नेंट है। वो उसे बताती है कि वो सात महीने की प्रेग्नेंट है और वो उसके पेट को हाथ लगाती है, पर यास्मीन उससे कहती है कि नहीं नहीं मैं प्रेग्नेंट नहीं हूँ। यास्मीन उससे पूछती है कि सब औरतें यहाँ पर इतना डरती क्यों है, पर वो औरत उसके कान में आकर कहती है कि भाग जाओ यहाँ से अभी के अभी। उसी वक्त सबेर वहाँ पर आता है और गुस्से में उस औरत को धक्का देता है और वहां से जाने के लिए कहता है। वो यास्मीन से पूछता है कि उस औरत ने तुम्हें क्या बताया, पर यास्मीन उससे कहती है कि हम सिर्फ प्रेगनेंसी के बारे में बात कर रहे थे, तुम इतना गुस्सा क्यों कर रहे थे उसके ऊपर। सबेर का अचानक से मूड स्विंग होता है और वो हंसते हुए कहता है कि मैंने आपको कहा था ना यहाँ की औरतों को अजनबियों से बात करने की इजाजत नहीं है। और सबेर अब उन्हें दोपहर का खाना खाकर जाने के लिए जबरदस्ती कर रहा था। यास्मीन बहुत मना करती है पर वो उसकी बिना सुने वहां से निकल जाता है। उसके बाद वो अपनी गाड़ी लेकर वहां से जा रहा था, तभी बिलाल उसे आवाज लगाता है, पर वो उसे भी इग्नोर करके वहां से चला जाता है। अब बिलाल को सबेर पे बहुत गुस्सा आता है तो वो कहता है कि मैं खुद ही कार तक जाऊंगा। तो वलीद उससे कहता है कि तुम्हें रास्ता याद है, पर बिलाल कहता है कि वो खुद ही ढूंढ लेगा और वो वहां से निकल जाता है। बिलाल जंगलों से होता हुआ आगे जा रहा था, तभी उसे सबेर की गाड़ी दिखती है। तो वो एक झाड़ के पीछे छुपकर देखता है कि सबेर किसी आदमी से पोता ले रहा था, उस पोते के ऊपर खून लगा हुआ था और सबेर के वहां से जाते ही वो फिर से आगे जाने की कोशिश करता है। यहाँ वालिद यास्मीन से पूछता है कि उसका मूड क्यों खराब है, तो यास्मीन उसे बताती है कि वो उस प्रेग्नेंट औरत से बात कर रही थी और उस औरत ने उसे यहाँ से भागने के लिए कहा और वो औरत कितना डरी हुई थी। वलीद उसे कहता है कि वो औरत पागल है, छोड़ दो उसकी बात को। यास्मीन कहती है पर जिस तरह से वो औरत कह रही थी, तो उसी वक्त वलीद उससे कहता है तो तुम्हारे कहने का मतलब क्या है, सबेर इविल है, और वो हंसने लगता है। यहाँ जंगल में चलते चलते बिलाल का पैर फिसलता है और वो जाकर एक जगह पे गिरता है। जब वो उठकर देखता है तो उसके आसपास इंसानों की हड्डियां पड़ी हुई थी। ये देखकर बिलाल बहुत बुरी तरह डर जाता है और अपने दोस्तों को बताने के लिए फिर से गांव की तरफ भागता है। यहाँ गांव में सबेर दो पोते लेकर आता है जिसके अंदर पता नहीं क्या था। वो गांव की औरतों को आवाज लगाता है और तीन औरतें भागते हुए आती है। दो औरतें एक पोते को उठाकर एक दरवाजे के सामने रख देती है और कौवा खाने वाली लड़की एक कोने से इन औरतों को ये करते हुए देख रही थी। और जिस दरवाजे के सामने पोता था उस दरवाजे के पर्दे से एक हाथ आता है और उस पोते को अंदर खींच लेता है। सबेर यास्मीन और वलीद के पास जाता है और उन्हें कहता है कि आपके कार के बारे में एक बुरी खबर है, कुछ बच्चों ने आपके कार के टायर चोरी कर दिए। ये सुनकर यास्मीन बहुत गुस्सा आ जाती है और सबेर को बहुत कम ज्यादा सुनाती है। पर सबेर वहां से चला जाता है और कहता है कि मैं आपकी कार ठीक करके ही लौटूंगा। थोड़ी देर बाद बिलाल वहां पर भागते हुए आता है और जितना जल्दी हो सके उनको निकलने के लिए कहता है। यास्मीन बिलाल से पूछती कि तुम बताओगे सही कि हुआ क्या है, तो उसने जो जंगल में देखा वो सारी बातें उन्हें बताता है। वलीद कहता है कि इसका दिमाग खराब हो गया है। उसी वक्त बिलाल का ध्यान सबेर पे जाता है जो अपनी गाड़ी में वो पोते भर रहा था। बिलाल उन दोनों को अपने साथ लेकर सबेर के पास जाता है और उसे धक्का देकर उसकी गाड़ी से वो पोता निकालता है। पर जब वो खोलकर देखता है तो उसके अंदर बकरी थी। सबेर का मुंह उतर जाता है और वो उनसे कहता है कि मैं आपकी गाड़ी लेकर आता हूँ। तभी वलीद बिलाल से कहता है कि अब तुमको खुशी हुई और उसे कम ज्यादा सुनाने लगता है। तो गुस्से में बिलाल उसे एक पंच मारता है और वलीद वहां से चला जाता है। यास्मीन टेंशन में ऐसे ही अपने जैकेट के पॉकेट में हाथ डालती है तो उसे एक डायरी मिलती है और तभी उसे याद आता है कि उस प्रेग्नेंट औरत ने जब उसके पेट को टच किया था तब वो ये डायरी रख रही थी। यास्मीन डायरी पढ़ना शुरू करती है और उससे पता चलता है कि इस डायरी की ओनर इस गांव में इन्वेस्टिगेशन करने आई थी। अपनी इन्वेस्टिगेशन के दौरान उसे पता चला कि यहाँ की औरतें जादू टोना करती है और यही नहीं, उसे लगता था कि इन बैग्स में बकरी का मीट है पर उसके अंदर बच्चों की लाशें थी और ये देखकर उसका शक यकीन में बदल गया कि इस गाँव के लोग जादू टोना करके बच्चों की बलि चढ़ाते हैं। ये लोग बच्चों को किडनैप करते हैं, ज्यादातर तो भिखारी और अनाथ। ये लोग उनके आंखों में स्पॉट देखते हैं और उनके हथेली पर एक लंबी सी लाइन। ऐसे बच्चों को ये लोग चाबियों का रखवाला कहते हैं। वो तीन दिन से इस घर से बाहर नहीं निकली पर आज रात कुछ बड़ा होने वाला है। वो चुपके से उनका पीछा करने लगी। पहले उसने the woman in black और उसके पीछे दो औरतों को कहीं जाते देखा और उनके पीछे दो आदमी बैग्स लेकर जा रहे थे। वो सावधानी से उनके पीछे गई। दोनों आदमियों ने बैग्स नीचे रखे और उनके बैग से दूर जाते ही उसने एक बैग को खींच लिया और थोड़ा दूर जाकर खोला। उसके अंदर तीन चार साल की एक बच्ची थी जिसके लेफ्ट हैंड पर हाफ मून का बर्थ मार्क था। और यास्मीन ये पढ़कर शॉक हो जाती है और अपना लेफ्ट हैंड देखती है, वो बर्थ मार्क वाली बच्ची वही थी। फिर हमें दिखाया जाता है कि उस औरत ने छोटी यास्मीन को बशीर को दिया और उसे संभालने के लिए कहा। बशीर उस औरत के पिता थे और यास्मीन के ग्रैंडपा। बशीर अपनी बेटी से कहते हैं कि वो पुलिस को यहाँ बुलाएंगे पर उनकी बेटी मना करती है और वापस उस गांव में चली जाती है। पर तब तक उस गांव के लोगों को उसके बारे में पता चल चुका था और वो लोग उसे पकड़ के ले जाते हैं और उसकी डायरी जर्नल वहीं खत्म हो जाती है। यास्मीन उस डायरी पे डायरी के ओनर का नाम ढूंढने की कोशिश करती है। उसे डायरी में से कुछ फोटोज मिलते हैं और यहाँ पर खुलता है मूवी का पहला प्लॉट। फोटोज देखकर यास्मीन के होश उड़ जाते हैं क्योंकि जिसकी ये डायरी है और जिसने बचपन में उसकी जान बचाई थी वो औरत और कोई नहीं बल्कि मोंजिया थी। यास्मीन को यकीन नहीं होता और तभी उसे समझ में आता है कि असाइलम में मोंजिया ने उसका हाथ पकड़कर ऐसा क्यों कहा था कि ये तो तुम हो। मोंजिया की फोटोज के साथ उसे और भी फोटोज मिलती है जो कि रबिया की थी।
एक ये दकौवा खाने वाली लड़की। एक पेज पर लिखा था कि उसने रबिया को बहुत पुरानी फोटोज में भी देखा है जो कि उन्नीस सौ बीस की थी और आज भी वो वैसी की वैसी ही है, उसकी एज थोड़ी भी नहीं बढ़ी। उसी वक्त यास्मीन को बाहर से चिल्लाने की आवाज आती है। बिलाल उसे बुलाता है। वो आकर देखती है कि सामने वाले घर में उस प्रेग्नेंट औरत की डिलीवरी हो रही थी। रबिया भी उस घर के दरवाजे के बाहर खड़ी थी। उसी वक्त वो दोनों देखते हैं कि एक औरत उस घर में बड़ा सा चाकू लेकर जा रही थी। यास्मीन पूछती कि ये क्या है। बिलाल उससे कहता है कि ये लोग ब्लेड से बच्चों की डिलीवरी करते हैं। बिलाल ये सब रिकॉर्ड कर रहा था और वो यास्मीन को कहता है कि इस गांव में कुछ तो बहुत अजीब हो रहा है। तभी एक औरत बच्चा लेकर उस घर के बाहर आती है। वो बच्चा रिबे को देती है और रिबे वो बच्चा लेकर भाग जाती है। यास्मीन रिबे का पीछा करती है और रिबे उस बच्ची को लेकर किसी बड़ी से सुनसान बिल्डिंग में जाती है। रिबे बिल्डिंग में एक जगह पर जाकर रुक जाती है। वो बच्चे को नीचे फेंक देती है और यास्मीन दीवार के पीछे से उसे देख रही थी। वो देखती है कि जहाँ पर रिबे ने बच्चे को फेंका वहां पर बहुत सारे छोटे बच्चों के कंकाल भी थे। और उसी वक्त कुछ ऐसा होता है कि यास्मीन के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। साइड से एक चुड़ैल आती है और उस बच्चे को जिंदा खाने लगती है। यास्मीन अपने फोन में ये सब रिकॉर्ड कर रही थी और उसी वक्त उसके फोन की मैसेज टोन बजती है। चुड़ैल और रबिया दोनों यास्मीन को देख लेते हैं, पर लकीली यास्मीन उस बिल्डिंग से बाहर निकल जाती है। भागते भागते उसे एक दीवार में होल मिलता है। वो जाकर उस होल के अंदर छुप जाती है। यास्मीन को वहां से बहुत ही बुरी बदबू आती है। वो अपने फोन का फ्लैश लाइट ऑन करती है तो उसे पता चलता है कि जहां पर वो छुपी थी वो एक किचन था। वहां पे सारे बर्तनों में मीट पक रहा था और एक टेबल पर एक कपड़े से कुछ ढका हुआ था। जब यास्मीन वो कपड़ा हटाकर देखती है तो उसके अंदर इंसानी हाथ और दिमाग रहते हैं। ये देखकर उसे उल्टी आने लगती है और जब वो अपने चारों ओर देखती है तो कहीं दांत, कहीं हाथ, तो कहीं मुंडी, कहीं लात, हर जगह इंसान के पार्ट्स लटक रहे थे। वो भागकर बिलाल के पास जाती है, उसे कहती है कि हमें इसी वक्त यहाँ से निकलना होगा, वो लोग हमें मार डालेंगे। पर बिलाल कुछ समझ सके इससे पहले ही दरवाजे पर कोई नॉक करता है। यास्मीन उसे दरवाजा खोलने से मना करती है, पर जब वो दरवाजा खोलता है तो बाहर कोई भी नहीं था। उसी वक्त रबिया भागते हुए जाती है और उसका पेट चीर देती है और बिलाल के अंदर की मैगी सीधा बाहर निकल के गिर जाती है। बिलाल नीचे जमीन पे गिर जाता है। उसी वक्त गाँव की कुछ औरतें आती है और घपाघप उसके बॉडी पर चाकू से वार करने लगती है। यास्मीन बुरी तरह डर जाती है और जोर जोर से चिल्लाने लगती है क्योंकि अगला नंबर उसी का था। पर लकीली ग्रैंडपा बशीर वहां पर आ जाते हैं। वो कुरान के वर्सेस पढ़ने लगते हैं जिनसे उन औरतों को तकलीफ होती है। वो यास्मीन को लेकर वहां से भाग जाते हैं। भागते भागते वो लोग जंगल के एंड पे पहुंच जाते हैं, पर उसी वक्त वलीद यास्मीन को आवाज लगाता है जो वहां पर जख्मी हालत में पड़ा था। उसी वक्त सीन गाँव की तरफ मुड़ती है जहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि सबेर बिलाल का पैर काट के हुक में लटका रहा था और वो रिबे को कहता है कि आजाद कर दो उसे। यहाँ पर यास्मीन और ग्रैंडपा वलीद को उठाने की कोशिश कर रहे थे और उसी वक्त उन्हें चुड़ैल के चिल्लाने की आवाज सुनाई देती है और आसपास के सारे कौवे अपने आप मर के वहां पर गिरने लगते हैं। ग्रैंडपा यास्मीन से कहते हैं कि मैं वलीद को लेकर आता हूँ, तुम भागो यहाँ से। यास्मीन भागकर आगे जाती है और उसी वक्त उसे ग्रैंडपा के चिल्लाने की आवाज आती है और यहाँ पर खुलता है मूवी का आखिरी प्लॉट। और ये सस्पेंस देखकर मैं भी हैरान हो गया था। यास्मीन जब पीछे मुड़कर देखती है तो उसे सबसे बड़ा शौक लगता है, वलीद ने उसके ग्रैंडपा को मार दिया था। वो यास्मीन को देखकर हंसने लगता है और उसके पास आने लगता है, पर इससे पहले यास्मीन भाग पाती उसके सर पर कोई मारता है और वो वहीं पर गिर जाती है। सीन ब्लैकआउट होकर गांव की तरफ मुड़ती है जहां पर यास्मीन के हाथ पैर बांधे हुए थे। एक औरत उसकी हथेली देखती है और सबेर उसे देखकर कहता है कि ये वही है। उसके ऐसा कहते ही अंधेरे में से चुड़ैल आती है और यास्मीन को मार देती है। स्क्रीन ब्लैकआउट हो जाती है और उसके बाद हमें उस गाँव के और वहाँ के लोगों के रियल इमेजेस दिखाए जाते हैं और मूवी वहीं पर खत्म हो जाती है। तो अब बात करते हैं मूवी से रिलेटेड कुछ थियरीज के बारे में। मैं जानता हूँ ज्यादातर लोगों के मन में कुछ क्वेश्चंस रह गए होंगे, तो इसलिए मैं आपके क्वेश्चंस क्लियर कर देता हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन आपका यही होगा कि dachra का मतलब क्या है। dachra इस विलेज का नाम है जिस पर यह पूरी मूवी बेस्ड है। और इसके बाद आते हैं इस विलेज के लोग।
अब ये लोग कुछ उन्नीस सौ दस या उन्नीस सौ बीस से एक्टिव है, जहाँ पर ये लोग भिखारी और अनाथ बच्चों को किडनैप करके उनकी बलि चढ़ाते हैं। आपने मूवी में देखा होगा कि जिनके आंखों में स्पॉट रहता था या जिनके हथेली पर लंबी लाइन रहती थी, ये लोग ऐसे बच्चों को ज़्यादा ढूंढते थे, क्योंकि इन लोगों का ऐसा अंधविश्वास था कि अगर ये लोग ऐसे बच्चों की बलि चढ़ाएंगे या गाँव की चुड़ैल को खिलाएंगे तो इनको बहुत सारा खजाना मिलेगा। और इस गाँव के पागल लोग जादू टोना करने के साथ साथ cannibal भी थे। अब ज़्यादातर तो लोग इस गाँव को ढूंढ ही नहीं पाते थे, इसलिए जो लोग इस शहर में नए आते थे तो सबेर उन्हें झांसा देकर यहाँ पर लेकर आता था अपने और गाँव वालों के खाने के लिए। और जब इनके कारण किडनैपिंग्स बढ़ने लगी तो कुछ लोगों को शक हुआ और उनमें से एक मोंजिया थी। मोंजिया एक जर्नलिस्ट थी जो कि इस गांव में इन्वेस्टिगेशन के तौर पे आई थी। और जब उसे इस गांव के बारे में पता चला तो उसने अच्छे खासे सबूत इकट्ठा किए और बदकिस्मती से उन लोगों ने उसे पकड़ लिया और उसका भी गला काट दिया। खुशकिस्मती से वो वहां से बच तो गई, पर किसी ने भी उसके बात का विश्वास नहीं किया और उसे पागल करार देकर असाइलम में भर्ती कर दिया। अब मैं यहाँ पर एक चीज़ और क्लियर कर दूं कि जिस असाइलम में मोंजिया भर्ती थी वहाँ पर भी इनके लोग मौजूद थे, इसलिए इतने सालों तक बशीर को भी पता नहीं चला कि मोंजिया जिंदा है। और अब लास्ट में आते हैं इस मूवी की मेन कैरेक्टर पर, जो थी यास्मीन। अब यास्मीन को तो इन्होंने बचपन में ही किडनैप कर लिया था, पर इनकी बदकिस्मती से मोंजिया ने उसे वहां से बचा लिया। और मेरे ख्याल से इन लोगों ने तब से ही यास्मीन को ढूंढने के लिए जान लगा दी और इनकी खुशकिस्मती से इन्हें यास्मीन मिल भी गई। इन लोगों ने बड़ी होशियारी से वलीद को उसके पीछे लगाया, उसके बाद उससे दोस्ती करवाई। और मुझे तो लगता है उस कॉलेज का प्रोफेसर भी साला उनसे मिला हुआ था, क्योंकि मैंने मूवी में नोटिस किया कि जब प्रोफेसर सबको प्रोजेक्ट दे रहा था तो वो ज़्यादातर वलीद के पास देखकर ही बात कर रहा था। वैसे ये वहम भी हो सकता है, पर ये मेरी थियरी है, आप चाहे तो मान भी सकते हो और नहीं भी। और वलीद ने बड़ी होशियारी से अलग सब्जेक्ट के बहाने यास्मीन को मोंजिया के बारे में बताया। जब वो लोग असाइलम में मोंजिया से मिलने भी गए तब भी वलीद जानबूझ करके बाहर रुका था, क्योंकि उसे पता था अगर मोंजिया ने उसे देख लिया तो वो उसे पहचान लेगी। अंदर जैसे मोंजिया ने यास्मीन का बर्थ मार्क देखकर उसे पहचाना तो वलीद समझ गया कि उसका प्लान खतरे में, इसलिए वो अंदर गया, उसने मोंजिया को लात मारी और उन लोगों को जानबूझ करके वहां से उसी वक्त भगा कर लेकर गया। और मैप पर भी लोकेशन वलीद ने ही मार्क की थी, क्योंकि आपने देखा होगा कि जब इसके बाद ग्रैंडपा बशीर यास्मीन के हाथ पर दवाई लगा रहे थे तब बिलाल और वलीद घर पर जा रहे थे और जाते जाते वलीद ने ही यास्मीन को मैप दिया था, क्योंकि उसे पता था कि यास्मीन वो जगह ढूंढने की कोशिश ज़रूर करेगी। और जब वो लोग मैप के लोकेशन पर पहुंच जाते तब भी उन्हें रास्ता नहीं मिलता, तब वलीद ही उन्हें बताता है कि रास्ता यहाँ से। और रात में भी जब सब लोग वहाँ पर खाना खा रहे थे तो सिर्फ वलीद ही उनमें ऐसा था जो दिल से खा रहा था। और आप लोग समझ गए होंगे कि जब कैंटीन में बिलाल ने वलीद का सैंडविच खाया तो उसे वो गंदा क्यों लगा। खाना होने के बाद जब यास्मीन ने घर जाने के लिए कहा तो उसने जानबूझ करके ये बहाना बनाया कि मेरा चश्मा घर पर रह गया और मैं देख नहीं सकता, ताकि वो इसी गाँव में अटक जाए। अगले दिन सबेर ने उन्हें कहा कि उनके गाड़ी के टायर चोरी हो गए। It was all part of the plan. तो इसी के साथ ये था मेरा dachra मूवी का एक्सप्लेनेशन और उसके साथ कुछ थियरीज। मुझे इस वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत लगी है और ये मूवी इंग्लिश में भी अवेलेबल नहीं थी और इसीलिए मुझे इतने दिन लग गए। और मुझे पूरी गारंटी है कि आपको ये मूवी जरूर पसंद आई होगी। तो हमेशा की तरह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो, आपको एक्सप्लेनेशन कैसा लगा ये मुझे कमेंट में बताओ और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। और लास्ट और मेन थिंग, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो। मैंने आपको पहले भी कहा और फिर से यही कहूँगा कि आपके सपोर्ट के कारण ही मुझे मोटिवेशन मिलती है वीडियो बनाने की। आपका सब्सक्रिप्शन ही मेरा सपोर्ट है, तो इसलिए प्लीज़ गाइस कुछ भी करके चैनल को सब्सक्राइब करो। हमारे कल्ट का पहला टारगेट है पाँच सौ सब्सक्राइबर्स और मुझे पूरी गारंटी और आप पर पूरा विश्वास है कि आप लोग ये जरूर कंप्लीट करोगे। तो मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में और तब तक के लिए स्टे विद the cult.